Hello dear, this is Absad Singh, I am co founder MyPal Education and a digital entrepreneur. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Amity University Gurgaon के बारे में, ठीक है। जैसे कि आपको पता है एमिटी एक बहुत बड़ा ब्रांड है, ठीक है। इंडिया में इनके कई सारे कैंपसेस हैं, साथ में इनका विदेश में भी कई सारे कैंपसेस हैं जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है। मतलब आप कह सकते हो बिल्कुल बहुत बड़ा ब्रांड है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे पढ़ना चाहते हो तो आपको यहाँ पे वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी मिलती है, ओके। तो आज हम जो डिस्कस करेंगे, जो रिव्यू करेंगे, वो हम रिव्यू करेंगे Gurgaon के कैंपस का, जो इनका Gurgaon में कैंपस है, ओके। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप इस चैनल में नए हैं then subscribe it and make sure to hit the bell icon, ताकि आपको एग्जाम डेट्स, कॉलेज रिव्यूज़ और जॉब वैकेंसी का डेट्स आपको मिलते रहे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यूनिवर्सिटी का बेसिक चीज़ों के बारे में जानेंगे, क्योंकि बेसिक चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। तो देखो, इनका जो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था वो 2010 में हुआ था, और यूनिवर्सिटी टाइप प्राइवेट यूनिवर्सिटी बिल्कुल। और देखो, इनको जो एक्रीडिटेशन मिला हुआ है वो UGC, AICTE, BCI और RCI, Rehabilitation Council of India, INC, Indian Nursing Council and Council of Architecture के थ्रू इनको एक्रीडिटेशन मिला हुआ है। तो लीगलिटीज़ पे तो आप क्वेश्चन कर ही नहीं सकते, बहुत ही ज़बरदस्त है। और देखो, इनका जो कैंपस एरिया है वो है 110 एकड़ का, तो सोचो थोड़ा सा अच्छा खासा बड़ा है, राइट। तो इन कंपेरिजन टू जो छोटे मोटे यूनिवर्सिटीज़ होते हैं उनके अकॉर्डिंग तो ये तो बहुत ही बड़ा है, ओके। तो आपको मज़ा आएगा, कैंपस बहुत बड़ा है। और लाइब्रेरी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे लगभग 20,000 प्लस बुक्स हैं, साथ में ई बुक्स भी हैं अलग अलग। और आपको यहाँ पे नेशनल और इंटरनेशनल जर्नल्स भी मिलेंगे 100 प्लस, ओके। तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और Amity University Gurgaon का जो एड्रेस है, मैं एड्रेस एग्जैक्ट बता देता हूँ आपको। देखो, इनका एड्रेस है Amity Education Valley, Gurgaon, Manesar, Haryana 122413 India, ठीक है। आप जाना चाहते हो, विजिट करना चाहते हो इनका कैंपस, इस एड्रेस में आप जा सकते हो। हॉस्टल कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ, देखो इसको बात करने से पहले एक चीज़ बता देता हूँ, किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है हॉस्टल फैसिलिटी का होना, ठीक है। और स्टूडेंट के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कैसे? क्योंकि देखो ये जो Delhi NCR है, यहाँ पे कई सारे स्टूडेंट्स पढ़ने आते हैं अलग अलग जगह से, पूरे ऑल ओवर इंडिया से, यहाँ तक कि विदेशी भी पढ़ने आते हैं यहाँ पे, ओके। तो हॉस्टल फैसिलिटी का होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह जाता है। और यहाँ पे जो हॉस्टल फैसिलिटी की मैं अगर बात करूँ और कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही बड़ा है, लगभग 2100 स्टूडेंट यहाँ पे रह सकता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट है, ये जो एग्जाम एक्सेप्ट करती है वो जी मेंस और एम ई टी जी एक्सेप्ट करती है, ओके। अब हम बात करेंगे इनका रैंकिंग के बारे में। देखो रैंकिंग के बारे में इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि कई सारे लोग जानना चाहते हैं, ओके। तो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट भी है जानना, और मैं बता भी दूं कि इनको कई सारे अवार्ड्स मिल चुका है, कई सारे रैंकिंग मिल चुका है अलग अलग मैगजीन्स और बॉडी के द्वारा। तो कुछ मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। ज़्यादा डीपली मैं नहीं जाऊँगा, नहीं तो फिर वीडियो लेंथी बन जाता है, ओके। देखो बॉडी मैगजीन इंडिया टुडे की अगर मैं बात करूँ, इंडिया टुडे ने इनको top private university in Haryana कहा है, ओके। और एबीपी न्यूज़ ने इनको बेस्ट यूनिवर्सिटी 2016 में दिया था, ओके।
और एडुटेनमेंट अवार्ड जो मिला था बेस्ट एमर्जिंग डिज़ाइन कॉलेज वो 2015 में मिला था इनको। और कई सारे एडुटेनमेंट इनको अवार्ड्स मिल चुके हैं, तो हम उतना डिस्कस नहीं करेंगे। तो एक इनको मिला है टाइम्स ऑफ इंडिया के through emerging engineering school of India 2014 में। और एजुकेशन एक्सेलेंस समिट जो होता है उनमें इनको जो मिला है उपाधि या अवार्ड बोल सकते हो है most innovative private university in North India 2013 में। तो देखो कई सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं, बेस्ट यूनिवर्सिटी है। If you are looking for this university तो आप जा सकते हो, बहुत ही ज़बरदस्त है। ओके, थोड़ा सा बस खर्च है बट लेकिन आपको वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी भी तो दे रहे हैं। चलिए अब हम बात करेंगे कोर्स फीस और एलिजिबिलिटी के बारे में। देखो ये यूनिवर्सिटी है, बहुत सारे यहाँ पे कोर्सेज होते हैं। ओके, तो हम जो अभी डिस्कस करेंगे वो सिर्फ टॉप कोर्सेज ही डिस्कस करेंगे, नहीं तो फिर मैं बता दूं लेंदी वीडियो बन जाता है तो फिर लोगों को अच्छा भी नहीं लगता है। ओके, तो कुछ टॉप कोर्सेज हैं जो आपको जानने चाहिए। देखो अगर आप यहाँ पे बीटेक करना चाहते हो तो इनका जो फ़ी है पर एनम का वो है 2.48 लाख, मतलब ढाई लाख रुपया लगभग, ठीक है। और एलिजिबिलिटी की अगर बात करूँ तो टेन प्लस टू विथ लगभग सिक्सटी परसेंट आपको मार्क्स लाना है, प्लस एम ए टी जी देना पड़ेगा, ठीक है। एम बी यहाँ से करना चाहता हूँ तो यहाँ पे जो फ़ी है पर एनम का वो है फोर पॉइंट टू लैक्स का। तो मैं बता दूँ ये यूनिवर्सिटी एम बी के लिए बहुत ही अच्छा है, मतलब एम ई टी जो यूनिवर्सिटीज़ है ना यहाँ पे एम बी ए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो इनका जो एलिजिबिलिटी वो है pass in graduation plus CAT का एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है। एम एस सी अगर आप यहाँ पे करना चाहते हो तो 1.39 लैक्स पर एनम है, ठीक है। आपको एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन दैट्स इट। और बी ए ऑनर्स अगर आप यहाँ पे करना चाहते हो तो देखो 69,355 इनका पर एनम का फी है और एलिजिबिलिटी है टेन प्लस टू, ओके। अगर आप यहाँ पे बी बी ए करना चाहते हो तो जो फ़ी है 2.48 लाख, मतलब लगभग ढाई लाख रुपया। देखो मैनेजमेंट, वही कहा ना मैंने, मैनेजमेंट में बहुत अच्छा है, ठीक है, चाहे वो बी बी ए हो या एम बी ए हो। और एलिजिबिलिटी है ten plus two that's it. और पी एच डी करना चाहते हो यहाँ पे तो जो फ़ी है वो है एटी थाउजेंड एंड एलिजिबिलिटी है पोस्ट ग्रेजुएशन, ओके। अब अगर यहाँ पे बी एस सी करना चाहते हो तो जो यहाँ का फ़ी है वन पॉइंट वन वन लैक्स है पर एनम और एलिजिबिलिटी है ten plus two that's it, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्लेसमेंट के बारे में। देखो कहीं ना कहीं कोई भी यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट रहता है स्टूडेंट्स के लिए। उनका कई बार ड्रीम्स भी होते हैं कि नहीं अगर जा रहे हैं किसी यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में, तो प्लेसमेंट कैसा है ये इंपॉर्टेंट रखता है, ओके। तो देखो प्लेसमेंट तो यहाँ पे आपको अच्छा मिलेगा ही। साथ में मैं थोड़ा सा बता दूं, किसी भी यूनिवर्सिटी हो या कॉलेज को अगर आप जज कर रहे हो प्लेसमेंट के लिए तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि कितने प्लेसमेंट्स होते हैं वो तो मैटर करता है, लेकिन उतना मैटर नहीं करता है। आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि उस यूनिवर्सिटी या कॉलेज में कंपनीज़ कितने आते हैं, ठीक है, कितने कंपनीज आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा।
तो जितने कंपनी विजिट करेंगे ज़्यादा उतना वो यूनिवर्सिटी या कॉलेज बहुत अच्छा होगा। तो अब प्लेसमेंट के बारे में बात करते हैं। देखो प्लेसमेंट रिकॉर्ड की अगर मैं बात करूँ तो इस यूनिवर्सिटी में लगभग सेवेंटी टू नाइन्टी परसेंट बच्चों को ये जो है कैंपस प्लेसमेंट दिला ही देते हैं, ठीक है, चाहे वो एवरेज ही पैकेज क्यों ना लगे। और हाईएस्ट सैलरी पैकेज की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो लगा हुआ है इस कैंपस में वो है अठारह लाख एल पी, मतलब अठारह लाख पर एनम के अकॉर्डिंग लगा हुआ है हाईएस्ट। और लोएस्ट जो लगा हुआ वो है थ्री लाख एल पी ए। और अगर टॉप रिक्रूटेड्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन ये सब कंपनीज आती है, एम एन सी कंपनीज आती है, तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और देखो स्कॉलरशिप के बारे में थोड़ा सा मैं डिस्कस कर लेता हूँ, क्योंकि कई सारे लोगों को क्या होता है कि स्कॉलरशिप चाहिए होता है, है कि नहीं। तो अगर आप चाहते हो स्कॉलरशिप तो मैं थोड़ा सा डिस्कस कर देता हूँ, थोड़ा सा बस, ठीक है। देखो यूजी कोर्सेज के लिए अगर आप अंडर ग्रेजुएशन में पढ़ना चाहते हो यहाँ पे, तो देखो अगर आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप चाहिए तो आपको नाइन्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा अपना ट्वेल्थ में, ओके, समझ में आ गया। और अगर आपको फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप एलिजिबिलिटी चाहिए तो आपको एट्टी एट परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा। अगर आप ट्वेंटी फाइव परसेंट चाहते हो तो एट्टी परसेंट आपको मार्क्स लाना पड़ेगा ट्वेल्थ में। अब बात करते हैं पीजी कोर्सेज के लिए, ठीक है। देखो पीजी कोर्सेज के लिए अगर आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप एलिजिबिलिटी चाहिए तो नाइन्टी थ्री परसेंट आपको लाना पड़ेगा, मतलब ग्रेजुएशन में, ओके। और फिफ्टी परसेंट अगर आपको स्कॉलरशिप चाहिए तो आपको एट्टी एट परसेंट लाना पड़ेगा ग्रेजुएशन में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और एम बी ए के लिए थोड़ा सा मैं बता देता हूँ अलग से। देखो आपको हंड्रेड परसेंट चाहिए तो आपको नाइन्टी परसेंट आपको कैट या मैट में लाना पड़ेगा, ठीक है। और six hundred fifty G M A T में और जी आर ई में वन सिक्सटी वन का रैंक लाना पड़ेगा। और फिफ्टी परसेंट आपको अगर स्कॉलरशिप एलिजिबिलिटी चाहिए तो आपको एट्टी फाइव परसेंट लाना पड़ेगा कैट या मैट में और six hundred marks G M A T में, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर आपको स्कॉलरशिप चाहिए तो एट्टी परसेंट आपको जो है कैट या मैट में लाना पड़ेगा और five hundred G M A T, okay. तो अगर आपको स्कॉलरशिप चाहिए तो इन सारे क्राइटेरिया को आपको फुलफिल करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ का फैसिलिटीज़ के बारे में डिस्कस कर लेता हूँ थोड़ा सा। तो फैसिलिटीज़ आपको वर्ल्ड क्लास मिलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। तो मैं फिर भी बता देता हूँ, देखो यहाँ पे आपको हॉस्टल, एयर कंडीशनिंग, क्लासरूम्स, ठीक है, आपको ऑडिटोरियम ज़बरदस्त मिलेगा जहाँ पे सात सौ पचास स्टूडेंट एक साथ में बैठ सकते हैं। अलग से फिर आपको सेमिनार हॉल भी मिलेगा, हाईटेक लेबोरेटरीज हैं यहाँ पे, वाईफाई मिलेगा, twenty four into seven health care service मिलेगा और लॉन्ड्री सर्विस तो बिल्कुल मिलेगा ही मिलेगा, एटीएम वगैरह, ये सारी देखो पार्किंग लॉट, ये सारी चीज़ें आपको जो बेसिक चीज़ें हैं, जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए एक यूनिवर्सिटी के बाद, सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, अगर आप इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो या एडमिशन से रिलेटेड कोई क्वेरीज है इस यूनिवर्सिटी में, ठीक है, तो there is a given link in the description, description में एक लिंक दिया हुआ है व्हाट्सअप का, ठीक है, आप जाइए मैसेज कीजिए, कोई भी क्वेरीज है एडमिशन से रिलेटेड या कुछ भी रिलेटेड क्वेरीज है इस यूनिवर्सिटी से तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हमारे कंसल्टेंट आपको बिल्कुल आंसर करेंगे, ठीक है, and will provide you the best service. तो ये वीडियो यहीं तक, आई होप कि यू फाउंड इट वैल्यूएबल, ठीक है। And at the last again, if you didn't subscribe our channel then subscribe it and have a good day. Thank you.